Pramukh Swami Maharaj के जन्म shatabdi mahotsav पर अनेक लोग यहाँ पर सेवा करने के लिए आए हैं, चाहे वो भारत से हो या विदेश से हो। विदेश से ऐसे ही कई लोग हैं जिन्होंने pramukh swami maharaj ने उनके जीवन के अंदर कुछ चेंज दिया है। ऐसे ही मालावी, जो अफ्रीकन कंट्री से है, मालावी से एक जितेंद्र भाई पटेल हमारे साथ हैं, उनसे ही जानेंगे कि किस तरह से उनकी जीवन में बदलाव आया और वो क्या सेवा करने के लिए यहाँ पर पहुँचे। सीधे जीतू भाई से बात करते हैं। जीतू भाई, सबसे पहले आपका प्रोफाइल, आप मालावी में टॉप टू बिजनेसमैन में गिने जाते हो, यहाँ पर पहुँचे हो, क्या कहेंगे आप?
हाँ, मैं जो आज जो भी हूँ, मैं परम पूज्य pramukh swami maharaj के आशीर्वाद से ही हूँ। जब pramukh swami maharaj यहाँ इंडिया में थे और मैं स्टूडेंट तरीके से मैं मालावी से यहाँ आया था, विद्यानगर छात्रालय एपीसी में मैं स्टडी कर रहा था, तो वहाँ मैं एक बहुत ही साधारण बालक युवक था और मेरे पास कुछ नहीं था उस समय में। हालांकि उस समय में बापा जो सभी स्टूडेंट्स को ध्यान देते थे, वैसे भी मेरे पर पन अच्छा ध्यान दिया और मोटिवेट किया और मुझे बापा का नज़र दृष्टि पड़ गई। और मैं जब मालावी गया वापस तो बापा के साथ मैंने जहाँ यहाँ जो पल में बिताया, मैंने उसके कारण बापा को इनवाइट किया कि बापा आप मालावी में आइए, मेरा घर तो इंडिया में है नहीं, लेकिन मैं चाहता हूँ कि आप मेरे घर में मालावी पधारे। तो कई सालों के बाद बापा ने याद किया और वो आए थे 91 में। तो 91 में जब बापा मालावी आए तब मैं एक छोटी सी इंडस्ट्री मैंने शुरू करने का मैंने थोड़ा ठाम ले रखा था और उसके कारण जो मैं जो करने वाला था वो मेज़ मिल था। तो that maize mill was manufactured and when Bapa switched it on बहुत ही आवाज़ आता था, तो मैं ज़रा दूर चला गया और दूर जा गया तो फिर बापा ने मुझे वापस बुलाया। बापा वहीं रहे और इतने आवाज़ में बापा ने मुझे बताया कि देखो ये मेज़ मिल आपने बनाया, लेकिन इसमें वो जॉइंट में से वो आटा गिर रहा है, तो वो तो वेस्टेज हुआ ना, थोड़ा थोड़ा आटा गिर रहा था, तो ये बंद कर दो। दूसरी बात कि ये आपकी क्वालिटी भी अच्छी नहीं दिखेगी अगर ये जॉइंट्स में से। तो मैं बहुत ही I was very surprised and I was very motivated कि इतनी छोटी चीज़ पर pramukh swami maharaj ने इतनी बड़ी तरीके से मुझे किया और बताया। तो it was really very motivating. उन्होंने बताया कि जो कुछ भी करो तो सही तरीके से करो, अच्छा करो। तो वो मेरे लिए बहुत ही अहमियत बात थी। और it means small things make perfection, perfection is not a small thing. तो मैं बहुत मोटिवेट हो गया था।
खासकर अभी जो आपका बिजनेस चल रहा है सीमेंट फैक्ट्री, आप थोड़ी देर पहले बता रहे थे कि जो लाइसेंस मिलना मुश्किल था वो मिल ही नहीं सकता था, वो भी Pramukh swami maharaj का एक वचन था कि मिल जाएगा, उसको किस तरह से देखते हैं, वो पूरा वाक्य जानना चाहेंगे हम।
हाँ, हालांकि क्या था कि मैं जब से मैं छोटा था तो मुझे बहुत ही विजन था कि मुझे बड़ा आदमी बनना है। तो जब मालावी आए तो Pramukh Swami Maharaj को मैंने बताया कि स्वामी मुझे सीमेंट फैक्ट्री करनी है, लेकिन यहाँ का प्रेसिडेंट जो है उसके पास ही लाइसेंस है और उसके लाइसेंस में से मुझे लेना है, क्योंकि वो प्रेसिडेंट जो है वो लाइसेंस लेके बैठ गया था, लेकिन वो इंडस्ट्री कर नहीं पा रहा था। तो Pramukh Swami Maharaj ने मुझे आशीर्वाद दिया। तो हालांकि मुझे मालूम था कि मुझे मिलने वाला है ही नहीं लाइसेंस। तो बापा को मैंने पूछा सिक्स दिसंबर नाइनटीन नाइन्टी को, नाइनटीन नाइन्टी टू में नडियाद में, कि बापा वो तो प्रेसिडेंट तो नहीं छोड़ेगा लाइसेंस, मुझे कैसे मिलेगा, तो आप बताओ तो मैं निकल जूँ इस प्रोजेक्ट में से और मैं और कुछ करूँ। तो Pramukh Swami Maharaj ने फिर से मुझे बताया कि नहीं, आपको लाइसेंस मिलेगा ही। तो बापा के विश्वास पे मैंने वो काम चालू रखा और तीन बरस के बाद मुझे लाइसेंस मिला। और जब लाइसेंस मिला तब तैंतीस बरस का राज जो था, डिक्टेटोरियल राज प्रेसिडेंट का, वो ख़त्म हो गया और डेमोक्रेसी आ गई। और डेमोक्रेसी में नया प्रेसिडेंट वाले ने मुझे पूछा कि आप सिमेन्ट फैक्ट्री करना चाहते हो? मैंने बोला हाँ। तो उन्होंने मुझे लाइसेंस दिया छः महीने के लिए कि अगर जो मैं छः महीने में चालू नहीं करूँगा तो वो लाइसेंस ले लेंगे। तो मैं लाइसेंस जब मिला, माइनिंग लाइसेंस, तब मैं बापा के पास गया, नैरोबी में थे। मैंने बापा को पूछा कि ये लाइसेंस मुझे मिल गया आपके आशीर्वाद से, लेकिन मेरे पास ऐसा पैसा भी नहीं है और हिम्मत भी नहीं है और कुछ जानकारी भी नहीं है कि मैं इंडस्ट्री कैसे करूं, आप मुझे आशीर्वाद दो। मैं मेरे मालावी कंपनी का लेटर हेड लेके गया था और मैंने उसको वो लेटर हेड दिया और बताया कि आपको जो लिखना है वो इस लेटर हेड में मुझे लिख दो आशीर्वाद के रूप से। तो वो लेटर हेड में उन्होंने सब आशीर्वाद लिखा। आज भी वो लेटर मेरे ऑफिस में है और आज पूरे थर्टी इयर्स हो गए, लेकिन ये थर्टी इयर्स के जर्नी में मुझे केवल और केवल Pramukh Swami Maharaj की आशीर्वाद और उसका विश्वास मेरे ऊपर और मोटिवेशन मिला, देखने को मिला, और इसके कारण मैं कई बार मैं गिरा, लेकिन उसके आशीर्वाद के कारण मैं उठ गया और वापस हमें आज ऐसी इसी मुकाम पे पहुंचा हूँ कि हम नंबर मला, नंबर, मालावी नंबर में नंबर वन है सीमेंट इंडस्ट्री में।
एक थोड़ी देर पहले आपसे एक वाक्य सुन रहा था, तक तक सेवा आपके परिवार को मिली है, वो वाक्य जानना चाहेंगे।
हाँ, बहुत बहुत ही बरसों पहले की बात है। मेरे दादाजी यहाँ गुजरात के एक छोटे से गांव में मेहड़ाव, आनंद के बाजू में मेहड़ाव में वो रहते थे। मेरे दादाजी जो है वो माताजी के भक्त थे और उपासक थे। और मेरे दादाजी का एक फ्रेंड था, नारायण भाई नाम उसका है। तो उन्होंने दादा दादाजी को बताया कि Pramukh Swami Maharaj और स्वामीनारायण के साधु लोग मेहड़ाव गांव में आने वाले हैं, अगर आप चाहो तो पधरामणी कराओ। तो दादा तो कुछ वाकिफ़ नहीं थे कि क्या करना चाहिए, तो उन्होंने नारायण भाई को पूछा कि क्या करना चाहिए, तो कि कोई बात नहीं, ऐसा संत तो आएंगे और थोड़ा दिया करना है, आरती करनी है और थोड़ा प्रसाद धराना है, अगर हो सके तो दो पाँच रुपये आपको दान देना है दक्षिणा तो रख सकते हैं, वरना कोई बात नहीं। तो नारायण भाई जानते थे कि मेरे दादाजी पहले से ही थोड़ा इकोनॉमिकल थे, हम गुजराती में कंजूस बोलते हैं, लेकिन बहुत बहुत पहले से पैसे का बहुत उसको प्रमाण से यूज़ करते थे। तो उस समय में सोलह हज़ार रुपये आए थे, मेरे दादाजी फार्मर थे टोबैको का। तो जब संतो आए और सोलह सोलह सिक्सटीन थाउजेंड सब रख दिया, तो नारायण भाई तो घबरा ही गए क्योंकि दादा ये हरमन भाई ने क्या किया, सब पैसे डाल दिया है उसमें, तो कोई बात नहीं, कुछ पूछा नहीं। संत लब संतों लोग जब चले गए तब नारायण भाई ने दादाजी को पूछा कि दादा हरमन भाई आपने क्या किया, आपने क्या दक्षिणा में भेजा दिया? तो दादाजी ने बोले जो था वो सब दे दिया। तो हमारे लिए बहुत आश्चर्य की बात है कि उस समय में बी ए पी एस संस्था में जब हम सुनते थे कि संत लोग, शास्त्री जी महाराज, योगी बापा, pramukh swami maharaj सब घासलेट के डब्बे में, सब घासलेट के डब्बे में खाना करके खाते थे और हरि भक्तों को खिलाते थे। उस समय मंदिरों बंधाते थे, तब वो मजदूर लोग को भी वो घासलेट के डब्बे में खिचड़ी बना के खिलाते थे। ऐसे समय में सोलह हज़ार रुपया शायद हमको ऐसा लगता है कि कदाच कुछ अच्छा काम में आया होगा, तो वो तक की सेवा हमको लगता है कि शायद हमारे दादाजी ने वो तक की सेवा और उसके ऊपर pramukh swami maharaj जैसे महान संत के आशीर्वाद के कारण शायद हम आज इस मौके पर पहुँचे हो गए होंगे।
एक आखिरी सवाल, यहाँ पर किस तरह की सेवा करेंगे, क्या मन बनाया है आपने?
यहाँ तो कोई भी सेवा मुझे दे मैं करने के लिए तैयार हूँ। जैसे मैंने बताया कि सेवा का कोई सीमा नहीं होती है, कोई सिलेक्शन नहीं होता है कि मुझे यही सेवा करना है। संत लोग हमारे बी ए पी एस में एक शब्द कहा जाता है कि आज्ञा, जो कुछ भी हमको महंत स्वामी महाराज, pramukh swami maharaj, संत लोग आज्ञा करते हैं, बस ऐसे ही हम स्वीकार करके वही सेवा करेंगे।
जी। आ, तो ये थे जीतू भाई पटेल की जो बता रहे थे कि आज्ञा एक सबसे बड़ी चीज़ होती है। संतों के द्वारा जो आज्ञा मिलेगी, जो सेवा मिलेगी, वो सेवा करने के लिए हम तैयार हैं, क्योंकि इतने बड़े पद पर पहुंचने के बाद भी अहंकार नहीं होना और सेवा के प्रति समर्पित होना अपने आप में एक बड़ी बात है। कैमरा पर्सन योगेश ठक्कर के साथ Anand Patni, OTT India, Gujarat, Ahmedabad.